चतुर लकड़ारा नंदन्मन में बास के बहुत से पेड़ थे। उन बास के पेड़ को काटने के लिए चार मजदुर बुलाए गए थे। शाम, मोहं, रमिश और बाबुलाल। बाबुलाल थोड़ा बुड़ा था, पर सेठ जी का काफी प्रिये मचदुर था। इसलिए कहीं पर भी काम होता, सेठ जी बाबुलाल को अपने साथ जरूर रखते। बाबुलाल दिन में पेड़ काटता, फिर खाना खाके एक घंटा आराम करता। उसके बाद बचे हुए समय में और पेड़ काटता। और इन सब में उसके सेठ जी भी उसे कुछ नहीं बोलते थे, क्योंकि वो अपना काम सही समय पर पूरा कर लेता था। पर उसकी ये आदर उसके अन्यसाथियों को पसंद ना थी। एक दिन दुपर में खाना खाते समय शाम, मोहन और रमेश से कहता है। देखो तो, ये तो अब रोज का हो क्या है। हम खाना खाके अपना काम करने चले जाते हैं, पर ये बाबुलाल, एक तो आदे घंटे तक खाना खाता है, उसके बाद एक घंटा सोता है, फिर आराम से पेड कारता है, और सेट जी उससे कुछ कहते भी नहीं। सही बोल रहे हो, श्याम भाई, लगता है सेट जी से बात करनी ही होगी। हाँ, ठीक है चलो, अज फैसला होई जाए। इससे आपका समय और पैसा दोनों बर्बाद नहीं होते क्या। यही सही। इतने में बाबुलाल भी वहाँ आ चुका था। सेट जी ने बाबुलाल को बुलाया और दूसरे दिन होने वाली प्रतियोगिता की घोशना कर दी। और यह भी कहा कि जीतने वाले को दस हजार रुपे का इनाम मिलेगा। सब खुशी-खुशी अपने कामपन लोट गए। अगले दिन पै समय पर सब आ गए। श्याम, मोहन और रमेश आने के साथ ही जल्दी-जल्दी पेड काटने में लग गए। और बाबुलाल हमेशा की तरह आराम से पेड काट रहा था। लंज का समय हो गया, सब जल्दी-जल्दी खाना खाके फिर से पेड काटने में लग गए। और बाबुलाल रोज की तरह खाना खाके एक गंटे बाद लोटा। देखो, आज भी बाबुलाल आराम से ही आ रहा है। हाँ, अभी तक इसके तीन पेड ही कटे हैं, और हम लोगों के उससे भी ज्यादा है, इसे किसी चीज का मोल ही नहीं पता। जाने दो, हमें क्या? अब विजयता हम तीन मेंसे ही कोई एक होगा ना। अब सब अपने काम में लग गए और बाबुलाल भी अपनी धून में पेड काट रहा था। शाम हुई, सेट जी वहां पहुँचे, जहां सब की लकडियां अलग-अलग रखी थी। अब पता चलेगा सेट जी को कौन कितना मैनती है? इतने में सेट जी ने कहा। चलो भई, अब तुम चारों की लकडियां मैं गिन लेता हूँ और विजेता का नाम बताता हूँ। ये? शाम, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ और ये दस लकडियां। अब मोहन की बारी, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और ये नौ लकडियां। और अब रमेश की बारी, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और ये नौ लकडियां। चलो बाबुलाल की लकडियां देखते हैं। शाम धीरे से बुला, उसकी लकडियां क्या देखना, चार या पांच से जादा क्या होगी। बाबुलाल एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा और ये बाहरा लकडियां। अब सारी लोग एकदम आश्यरे चकीत होकर लकडियां देखने लगी। ऐसा कैसे ओर सकता है सेट जी, हम लोग सुबह से कामे लगे हुए हैं। और बाबुलाल ने तो एक घंटा आराम भी किया। फिर ये हमसे ज्यादा लकडियां कैसे काट सकता है। अब इसका जवाब तो बाबुलाल ही देगा। बोलो बाबुलाल। जी सेट जी, क्यों नहीं। दरसल बात ये है कि मैं हर रोज खाना खाने के बाद आराम नहीं करता हूं। बलकि पूरे एक घंटे मैं एक पत्थर पर अपनी कुलहारी की धार तेज करता हूं। ताकि खाना खाने के बाद बचे हुए समय में मैं अपना काम और तेजी से कर सकूं। और आज भी ऐसा ही हुआ है। शाबाश बाबुलाल ये लो तुम्हारे नाम के दसजार रुपए। अब शायद तुम लोग समझ गए होंगे कि बाबुलाल मुझे इतना प्रियक क्यूं है। बाकी लोग अपनी सूच पर शर्मिंदा थे और सर जुकाए सेट ची की बात सुन रहे थे। शिक्षा हमें मैनत के साथ साथ बुद्धी का भी इस्तिमाल करना चाहिए।